हेलो गाइस, तो मैं ले आया हूँ बॉडी बिल्डिंग की बहुत सारी नई अपडेट्स और आज की फर्स्ट अपडेट में बात करते हैं Logan Franklin की। तो Logan Franklin is coming for it all guys, मतलब Logan Franklin एक ऐसा कमबैक करने के लिए रेडी हैं जो वो हमेशा से डिजर्व करते थे। ये रूटीन गाइस, ये क्लासिक फिजिक रूटीन जिस तरह से पोस्ट कर रहे हैं, जिस तरह से फ्लो कर रहे हैं, it is not going to go unnoticed. मतलब he is an extremely good poser और ये चीज़ एक ऐसी है जो काफ़ी लंबे टाइम से हम लोग भूल गए थे, क्योंकि काफ़ी लंबे टाइम से Logan Franklin सबसे बड़े स्टेज पर यानी मिस्टर ओलंपिया के स्टेज पर हमें नहीं दिखाई दिए। बट इस पोजिंग गाइस मैन, ये पोजिंग इतनी ज़्यादा इफेक्टिव है, इतने अच्छे पोजर हैं ये कि इनकी पोजिंग ही एकमात्र इनको किसी भी टॉप ओलंपियन के टो टू टो लाकर खड़ा कर देगी। Lines everywhere guys, I mean extremely classic lines ये कैरी करते हुए दिख रहे हैं। इन्होंने अपने टाइम को काफ़ी अच्छे से यूटिलाइज करा, क्योंकि दुबई प्रो में या फिर किसी भी और प्रो शो में कम्पीट ना करने का जो इनका डिसीजन था क्वालिफिकेशन पाने के बाद में, वो एक बहुत ही अच्छा डिसीजन था, नहीं तो उस टाइम को देखो यूटिलाइज नहीं कर पाते। अब इस टाइम को इन्होंने पिटौर के साथ मिलकर यूटिलाइज करा एंड then आप देख सकते हो मसल्स में इंप्रूवमेंट, वैस्कुलरिटी में इंप्रूवमेंट, साथ में गाइस बैक और भी ज़्यादा डेंसर साइड पे लग रही है, आर्म्स में भी इंप्रूवमेंट्स लग रही हैं। So he added some serious muscle mass on his frame and absolutely crazy complete physique हमें कैरी करते हुए दिख रहे हैं। And even smell classic from a distance guys, muscles में इनके जैसे एक जान सी आ गई हो। और Logan Franklin काफी लंबे टाइम में इतने इफेक्टिव, इतने अच्छे नहीं लगे guys. This comeback is going to be really good and that's what a coach does. Yes guys, एक कोच की रिक्वायरमेंट आपको इसीलिए होती है, चाहे कितना भी एक्सपीरियंस हो जाए, आपकी अपनी फिजिक को आप उस तरीके से कभी नहीं देख सकते जैसे एक दूसरी नज़र देख सकती है। ऑलमोस्ट डेढ़ से दो साल इन्होंने कम्पीट करा विदाउट अ कोच। कभी ये सेकंड आए, कभी ये थर्ड आए, कभी ये फर्स्ट आए। एंड इवन दो गाइस किसी किसी शो में ये जीते भी, उसके बाद भी इनका पैकेज कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं होता था। हमेशा ये फुलनेस वाला फैक्टर कैरी करते हुए नहीं दिखते थे। कंडीशन एब्सोल्युटली क्रेजी ले आते थे, बट वो फुलनेस, मसल्स में जान जो इनको बिगर दिखाए, फुलर दिखाए, वो चीज़ें कैरी करते हुए नहीं दिखते थे। And he is right now guys sitting with the best possible coach जिसके साथ ये बैठ सकते थे, पैट्रिक टूर, जो कि ऑलमोस्ट हर एक एथलीट को कंडीशन ला सकते हैं। पैट्रिक टूर ने काफ़ी लंबे टाइम से गाइस ये चीज़ प्रूव करते आ रहे हैं और साथ में अपने आप को काफ़ी अच्छे से प्रूव कर दिया इंडस्ट्री के अंदर। और शायद इसीलिए मैंने लास्ट वीडियो में ये बात तक करी थी कि सैमसन डाडा अगर सैमसन कंसीडर कर रहे हैं किसी कोच को हायर करने के लिए आफ्टर द मिस्टर ओलंपिया, उससे पहले तो नहीं, बट अगर उसके बाद में इनको हायर करना है तो I think Patrick Tuor is going to be the best choice for him, because उनके साथ सिर्फ एक ही कंसर्न है कंडीशन का, और वो चीज़ पैट्रिक टूर परफेक्शन के साथ करवा सकते हैं। एनीवेज यहाँ पर गाइस Logan Franklin की अगर बात करें तो he is looking crazy good and definitely guys अगर फर्स्ट कॉल आउट नहीं तो सेकंड कॉल आउट में डेफिनेटली मैं इनको देखना चाहूंगा। I mean see he has been away from the stage for a long time और इसीलिए शायद इनको फर्स्ट कॉल आउट में देखना या फिर उसकी बात करना या फिर उसकी प्रेडिक्शन करना थोड़ी सी अजीब सी जरूर लगेगी, लेकिन it would be really fun to see him standing next to the first call out guys. Guys मतलब सीरियसली उर्स कैल्सन्स की, रामोन डीनो, वेस्ली विजर्स, इन सब के साथ में खड़ा हुआ देखना ना पोज करते हुए is going to be a dream come true. बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा। लेकिन गाइस वही बात है कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव इनकी पोजिंग है और कहीं थोड़ी बहुत इनकी कमी हो गई ना कंडीशन में, उसके बाद भी तब भी इनकी पोजिंग ऐसी है कि कहीं पे भी इनको लाके खड़ा कर सकती है और साथ में किसी के भी सामने कंपेटिटिव बना सकती है।
Everyone loves Logan Franklin posing guys. और ये Logan Franklin हम बेस्ट देख रहे हैं और साथ में गाइस मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि अक्टूबर में भी हम इसी बेस्ट Logan Franklin को ही विटनेस करेंगे on the stage of Mister Olympia. बाकी आप बताओ Logan Franklin की फिजिक आपको यहाँ कैसे लग रही है? मुझे तो man he looking really really good, I think best he has ever looked in a long time. Anyways अगर बात करें गाइस नेक्स्ट अपडेट की तो वो है Chris Bumstead की and CBum man. And before we speak about his physique मैं आपके सामने दो कमेंट्स पढ़ता हूँ जिनके पोस्ट पर मुझे देखने को मिले। पहला comment, this is not classic bro, bro is ready for open. दूसरा comment, imagine being his competitor knowing you lost before you even hit the stage. आप देख रहे हो, आई I mean mean, इस तरह से लोग इनके बारे में सोचते हैं कि आप स्टेज पर चढ़ने से पहले ही खुद को हारा हुआ कंसीडर कर लो, या फिर ये क्लासिक नहीं, ये तो open division के बॉडी बिल्डर लग रहे हैं। That's how much dominance he has presented. I mean Phil Heath के बाद गाइस एक्चुअल डोमिनेंस अगर हमने कहीं विटनेस करी है ना तो वो open division में तो नहीं कर पाए, लेकिन classic division में जरूर करी है CBum के रूप में। So much ahead of his competitors कि कोई भी अपने आप को उनका कॉम्पिटिशन समझ ही नहीं पा रहा। And for all the good reasons guys, ना सिर्फ आपने पांच टाइटल जीते हैं बट जिस तरह के improvements year after year, month after month, show after show आप प्रेजेंट कर रहे हो, वो रुक नहीं रही है गाइस। वो ग्राफ रुकने को तैयार ही नहीं है कि आप इतने ज़्यादा कंपीट करने के बाद, इतनी ज़्यादा विक्ट्रीज के बाद थोड़ा तो स्लो डाउन करोगे, लेकिन वो चीज़ इनके साथ नहीं है guys. We are going to witness the biggest and the best CBum this year, क्योंकि जैसे कि हर कोई बोल रहा है गाइस, ये फिजिक क्लासिक से ज़्यादा open division के करीब है। अब देखो इसका मतलब लिटरल वे में ये नहीं है कि ये open division में कंपीट करने का साइज कैरी कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि अपने कॉम्पिटिशन से इतने ज़्यादा बिगर साइड पे लग रहे हैं कि he is looking so damn massive कि लग नहीं रहा classic division के कंपेटिटर हैं। Look at the size of his arms guys, gigantic. इनके हेड से भी ज़्यादा बड़े लग रहे हैं कई शॉट्स के अंदर। एंड आप यहाँ पर ट्राइसेप देख सकते हो, जबकि ये बाइसेप ट्रेन कर रहे हैं उसके बाद भी इनके ट्राइसेप्स का साइज देखो, इजंट it amazing? मतलब damn guys. Now one thing for sure, एक चीज़ बहुत ज़्यादा सस्पिशियस यहाँ पे लग रही है इनके, देखो शोल्डर्स देखो आप, इनके डेल्ट्स पर काफ़ी ज़्यादा मतलब थोड़ा सा वियर्ड सा स्ट्रक्चर बन रहा है, शेप बन रहा है। साथ में इन कुछ पिक्स के अंदर देखोगे तो आप इनके आर्म्स भी थोड़े से आपको वियर्ड से लगेंगे, kind oily and way rounder. Well Hany is known for these things, मतलब हैनी के साथ इन चीज़ों के बारे में काफ़ी सुनने में आता है। पहले हमने हार्डी के बारे में भी सुना कि उनके डेल्ट्स के बारे में, और साथ में डेरेक के लैट्स के बारे में भी काफ़ी बात हुई है इस बारे में, और CBum के डेल्ट्स के बारे में अब दोबारा से बात हो रही है इस बारे में। तो एनीवेज मैं ये नहीं बोल रहा कि हंड्रेड परसेंट ऐसा कोई इशू है या फिर इनके डेल्ट्स में कुछ इंजेक्ट करा गया है, but possibility is always there. और इस बारे में I think हमको शायद और ज़्यादा बात करनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि डेरेक के लैट्स या फिर हैनी के डेल्ट्स के बारे में भी कभी इतना ज़्यादा जजेस ने पॉइंट आउट नहीं करा, और जिस चीज़ के बारे में पॉइंट आउट नहीं करा गया, and I think that should not be talked about. बाकी he is looking really really huge guys. I mean look at the quality of the muscle, पूरे मसल्स बहुत ज़्यादा डेंस लग रहे हैं, साथ में मसल मैच्योरिटी तो इनकी विद टाइम बढ़ती ही जा रही है। एंड क्रिस की जैसे कि हम जानते हैं गाइज, हो सकता है क्वाइट पॉसिबली ये एक लास्ट अपीयरेंस हो मिस्टर ओलंपिया के स्टेज पर, एंड इसीलिए गाइज अपना बेस्ट वर्जन अपनी एक्सट्रीम लेवल पर पुश फिजिक ये स्टेज पर लाना चाहते हैं। This is going to be the greatest version that we have ever witnessed, and इसीलिए गाइज ये अपना सब कुछ देना इस प्रेप के अंदर। And maybe guys maybe ये शायद लास्ट वर्जन नहीं हो क्रिस का, क्योंकि देखो अभी तक हम इस बारे में बात करते हैं, हर एक चैनल बात करता है, हर एक Instagram पोस्ट पर बात होती है इस बारे में, बट क्या पता क्रिस रिटायर नहीं करना चाहते हो अभी, क्योंकि क्रिस देखो काफ़ी लंबे टाइम से ऑलमोस्ट हर एक मिस्टर ओलंपिया से पहले ऐसे हिंट्स हमें देते हैं, ऐसे हंस के बातें करते हैं कि भाई रिटायरमेंट इनका करीब है और हो सकता है ये इनका लास्ट मिस्टर ओलंपिया हो। एवरी ईयर ये चीज़ अज्यूम करी जाती है कि भाई क्रिस का ये लास्ट टाइम होगा, लेकिन गाइज उसके बाद दोबारा हमें नेक्स्ट ईयर क्रिस कंपीट करते हुए ज़रूर दिखते हैं। सो हू नोस, इसके बाद भी हमें क्रिस दोबारा कंपीट करते हुए दिखें, राइट? क्योंकि he is very very young guys, मतलब इनके साथ अभी ऐसा कुछ नहीं है कि कैचअप नहीं कर पा रहे या फिर इनकी फिजिक में इंप्रूवमेंट्स रुक गई हैं, नहीं guys, he is improving at the same pace. तो बहुत ही ज़्यादा फोकस्ड ये हैं और साथ में गाइस हो सकता है, देखो अभी आप माउंटेन पे हो, अभी आपके आसपास भी नहीं है कोई, मतलब ऐसा है कि दो तीन टाइटल अगर आप चाहो ना तो उसके बाद और भी जीत सकते हो, क्योंकि there is no competition for you, सब बहुत ज़्यादा डिस्टेंस रखते हैं आपसे और इसीलिए हो सकता है कि क्रिस अपने इस डिसीजन को दोबारा रिकंसिडर करें या फिर हमें दोबारा से कंपीट करते हुए दिख जाएँ। बाकी आप बताओ कमेंट सेक्शन में आपको क्या लगता है क्रिस की इस अपडेट के बारे में और इनके आर्म्स वगैरह के बारे में। एनीवेज अगर चलें नेक्स्ट अपडेट पे गाइस तो वो है Martin Fitzwater की। And this guy guys, this guy is going to be a serious problem for many athletes, क्योंकि देखो he is very very complete and अपनी हर एक अपडेट में बहुत ज़्यादा अच्छी साइड पे लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा इंप्रूव लग रहे हैं। इनको किसी ने भी आते हुए नहीं देखा गाइस कि इस तरह से स्ट्रांगली आएंगे, क्योंकि लास्ट टू लास्ट ईयर जब ये कम्पीट कर रहे थे दो बार एंड्रू जैक्सन इन्होंने डिफीट का सामना करा था और इस तरह से कमबैक करेंगे मैन किसी ने नहीं सोचा। He is coming back, he is returning like a crazy body builder और ये एक ऐसा एथलीट होंगे जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग डेब्यू करेंगे अपना मिस्टर ओलंपिया में। जिस तरह से डिट्रॉय प्रो में आए थे और साथ में Nick Walker के अगेंस्ट जिस तरह से टो टू टो खड़े हुए ना ये न्यूयॉर्क प्रो में, उस चीज़ ने इनको एक तरह से रिकग्निशन दिलाया जो कि डिजर्व करते थे। Tyler Manion and almost everyone guys, हर एक लेजेंड ने इनके बारे में बात करी और इनको बहुत हाईली प्लेस करा। लाइक हर कोई इनके बारे में ऐसे बात कर रहा है गाइस जैसे कि ये फर्स्ट कॉल आउट गए हो, मतलब हर कोई इनको टॉप 6 टॉप 7 में प्रेडिक्ट कर रहा है। And trust me guys, nothing is wrong with that. New York pro के बाद इन्होंने एक छोटा सा ऑफ सीजन भी लिया एंड अपनी बैक पर इंप्रूवमेंट्स करी, अपने आर्म्स पर इंप्रूवमेंट करी और कुछ कपल पाउंड्स अपने फ्रेम पर और ज़्यादा ऐड करे। He is looking way more complete than his last appearance guys, मतलब उससे और ज़्यादा बिगर साइड पे लग रहा है, रिफाइंड साइड पे लग रहा है एंड वेरी वेरी एस्थेटिक। इनको पता है किस तरह से पोज करना है guys, poses very clearly and very sharply ये होल्ड करते हैं एंड अपने स्ट्रक्चर के साथ गाइस, इस एस्थेटिक फ्रेम के साथ एक क्रेजी थ्रेट ये किसी के लिए भी साबित हो सकते हैं। He should be in the first call out and if he is not guys, अगर ये फर्स्ट कॉल आउट का पार्ट नहीं बन पाते तो फर्स्ट कॉल आउट में जितने भी बंदे होंगे ना सबको बहुत ज़्यादा शार्प और कंडीशन आना होगा, बिकॉज थोड़ी सी मार्जिन अगर उन्होंने छोड़ी, थोड़ा सा भी मिस कर गए तो Martin Fitzwater आई थिंक वो फर्स्ट एथलीट होंगे जो कि किसी को भी पुश आउट करने के लिए रेडी होंगे वहां पर। एनीवेज अगर बात करें इसके बाद नेक्स्ट अपडेट की गाइस तो वो है Michael Daboul की एंड किंग ऑफ श्रेड्स, यानी कि Michael Daboul इस वक्त 4 वीक्स आउट अपनी मिस्टर ओलंपिया के अपीयरेंस से। एंड यहाँ पर एक्सट्रीमली सिमिलर अपडेट अपनी दिखाते हुए जैसे कि हमेशा से दिखाई देते हैं क्रेजी पील्ड, क्रेजी श्रेडेड और ड्राई साइड पर, और कैप्शन में यहाँ पे बोल रहे हैं सेटिंग द स्टैंडर्ड अगेन। अब देखो इनकी कॉर्ड्स पे सेपरेशन देखो, प्लस इनकी स्किन देखो, ऐसा लग रहा है प्लास्टिक की स्किन हो, इतनी ज़्यादा पतली साइड पे लग रही है, इतनी ज़्यादा क्रेजी कंडीशनिंग ये हमें अभी नेल करते हुए दिख रहे हैं। एंड माइकल यहाँ पर अपने कैप्शन में बोल भी रहे हैं कि 20 दिन से ऊपर हो गए हैं और ये सिर्फ 100 ग्राम के अंडर कार्ब्स कंज्यूम कर रहे हैं और साथ में गाइस 45 मिनट कार्डियो कर रहे हैं मॉर्निंग में वर्कआउट के साथ में, और साथ में इवनिंग में दोबारा कार्डियो करते हैं 45 मिनट। तो देख रहे हो कितना ज़्यादा ये खुद को पुश कर रहे हैं and the result of it is going to be unbeatable. और यहाँ पर अपडेट में बिल्कुल ही फ्लैट साइड पे लग रहे हैं बिकॉज कार्ब्स वगैरह देखो बिल्कुल ही कम हो गए, कार्डियो इंक्रीज हो गया, डिप्लीटेड साइड पे लग रहे हैं, स्मॉलर साइड पे लग रहे हैं, मसल से वो पॉप गायब है पूरी तरीके से टाइम बीइंग के लिए, but part of the process guys, it is part of the process.
एनीवेज एनीवेज आई थिंक अभी दो तीन दिन में ही इसी वीकेंड को ये गेस्ट पोजिंग करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने लिखा है three days out to muscle contest. Let's see अगर ऐसा ये करते हैं तो मैं इनको कवर ज़रूर करूँगा, लेकिन अभी के लिए चलते हैं नेक्स्ट अपडेट पर, जो कि Vahid Badpei की। Another last year top ten placer guys. अगर प्रेडिक्शन बनाएंगे तो इनको कहाँ प्लेस करना ये सोचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, बिकॉज ऐसे एथलीट्स बहुत ज़्यादा भर चुके हैं जो कि टॉप टेन में अपनी जगह बनाने के लिए पूरा पोटेंशियल रखते हैं। बाकी Vahid Badpei गाइस अपनी रिसेंट अपडेट्स में दो चीज़ें दिखा रहे हैं। पहली चीज़ तो ये साइड चेस्ट पोज हिट करते हुए इनको आप देख लो यहाँ पर, यहाँ पर आप देख लो एक glutes are coming in. Condition उस लेवल की नहीं है जैसी हम इनको नेल करते हुए हमेशा से देखते आए हैं। हम इन्हें बहुत ज़्यादा पील, बहुत ज़्यादा सेपरेशन कैरी करते हुए देखते हैं, तो अभी वैसी नहीं दिख रही है, but there is still time guys, अभी टाइम है तो हो सकता है ये उस टाइम तक कर लें। And he has always delivered, तो हमें इनको डाउट करने का कोई रीज़न ऐसा मिलता नहीं है। बाकी नेक्स्ट अपडेट की बात करें गाइस, तो ये है एक leg update. And damn man, मतलब बहुत कम अपडेट्स होती हैं जो डैम बोलने पे मजबूर कर देती हैं। I mean this is this is some sick update. The leg is looking nasty. एक तो ये स्टाइल इनका अपनी प्रोग्रेस दिखाने का, ये बहुत ही अजीब सा है और बहुत ही अपडेट को ना इंटरेस्टिंग सा बना देता है। Secondly the amount of muscle, जिस तरह का मसल ये कैरी करते हुए देखना अपनी क्वाड्स पर, अपने हैमस्ट्रिंग पर, combinedly that is enormous, really really impressive. So एक और एथलीट गाइस जो अपनी प्लेसिंग बचाए रखने के लिए फाइट करेंगे टॉप टेन में। And the prediction of classic physique division is going to be all over the place guys. किसको आप कहाँ प्लेस करोगे ये प्रेडिक्ट करना बहुत ही मुश्किल है। तो मजाक मजाक में, मज़े मज़े में तो बना सकते हैं, लेकिन बिल्कुल सीरियस वे में आप कुछ नहीं कर सकते इस डिवीजन के बारे में एक्सेप्ट द फर्स्ट प्लेस, और आप वो जानते हो वो किसकी होगी, क्योंकि ऑलमोस्ट तीन से चार एथलीट्स ऐसे हैं जो कि टॉप टेन में जगह बना सकते हैं इस बार और लास्ट ईयर नहीं थे। बाकी एनीवेज इसके बाद बात करें गाइस नेक्स्ट अपडेट की, तो वो है नाइल के बारे में। एंड इनको हमने पहले भी कवर करा है। इनका इंस्टा हैंडल का नाम है guys one punch Naaz. And ये बहुत ही ज़्यादा crazy classic small waist carry करते हुए दिख रहे हैं। अब आप बोलोगे क्रेजी क्लासिक वेस्ट क्या होती है, तो मैन इसका मतलब यही है एक बहुत ही क्रेजी स्मॉल वेस्ट कैरी करते हुए दिख रहे हैं। यस, साइज की इनको अभी भी रिक्वायरमेंट है, साइज इनका अभी थोड़ा सा कम है, लेकिन एंड ये एक स्मॉलर साइड पर है यस, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा फ्लैट और डिप्लीटेड साइड पर है। प्लस ये अपनी बेस्ट कंडीशन लाने की ट्राई कर रहे हैं। अब देखो यहाँ साढ़े तीन वीक्स आउट हैं ये, और ये अपने कैप्शन के अंदर बोल रहे हैं कि ये मेरी फाइनल अपडेट है काफ़ी लंबे टाइम के लिए। अब मैं मिस्टर ओलंपिया से पहले कोई अपडेट शेयर नहीं करूंगा। मैं अपनी एक अपडेट शेयर करना चाहता था जहां पर मैं फास्टेड स्टेट में हूं और साथ में आप मेरी रियल इंप्रूवमेंट्स देख सको, जहां पर मैं स्मॉलेस्ट या फिर फ्लैटेस्ट टाइम पर हूं अपने डे के। मैंने पंप अप नहीं कराया हूं, साथ में कोई मील भी नहीं हो मेरी फिजिक के अंदर, और ये मेरे लिए एक बहुत ही स्ट्रांग फिजिकल और मेंटल चैलेंज रहा है अभी तक के लिए। मैं ट्राई कर रहा हूँ अपना बेस्ट लुक लाने के लिए। And even though Toronto pro के बाद में मुझे काफ़ी कम वीक्स मिले रिकवर करने के लिए और अपने फ्रेम पर और ज़्यादा मसल मास ऐड करने के लिए। उसके बाद फौरन से मेरी प्रेप स्टार्ट हो गई और अब मुझे बहुत ही जल्दी कंपीट करना है with the very greatest on the planet. अभी मेरे फ्रेम पर इस बार की प्रेप के बाद वो इंप्रूवमेंट शो कर रही है, वो डिटेल शो कर रही है जो कि लास्ट टाइम जब मैं प्रेप कर रहा था सिर्फ वन वीक आउट में शो करी थी, और वो अभी से मैं शो कर सकता हूँ। मसल मास भी थोड़ी सी ऐड कर दी गई है और मैं पूरी तरह से कोशिश कर रहा हूँ कि मैं बहुत बढ़िया पैकेज लेकर आऊँ अपना स्टेज पर। Time to finish the job. तो लेट्स सी गाइस किस तरह का पैकेज ये लेकर आते हैं और अपनी इन्होंने फ्लैटेस्ट स्टेज में हमें अपडेट दी है, इसीलिए स्मॉलर साइड पे लग रहे हैं इतने ज़्यादा, बिल्कुल ही रॉ अपडेट है। बट क्या मैं इन्हें मिस्टर ओलंपिया में टॉप टेन क्रैक करता हुआ देखता हूँ? Well I really don't think guys इस साल पॉसिबल है।
और ज़्यादा साइज़ की रिक्वायरमेंट है और ज़्यादा मसल मेचोरिटी डेंसिटी वगैरह लेकर आएंगे तब ज़्यादा पॉसिबल होगा, बट अभी तो I really don't see it happening. और अब बात करते हैं गाइस आज की लास्ट अपडेट की, जो कि Blessing awodibu की। उन Blessing awodibu एक तरह से ना दोबारा से रिएक्टिवेट हो गए सोशल मीडिया पर, क्योंकि रिसेंटली काफ़ी सारी अपडेट्स हमें पोस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और अपनी इन रिसेंट अपडेट्स में guys he is looking really dense. देखो इनकी एक अपडेट हमने कवर करी थी रिसेंटली जहां पर ये 320 पाउंड्स को क्रैक कर चुके थे, नेल कर चुके थे और क्रॉस कर रहे थे। तो अब I don't know कितना ज़्यादा और इनको बिगर होना है, बिकॉज 330 पाउंड 335 पाउंड्स के ऊपर जाना मुझे नहीं लगता कि इनके लिए सही होगा और हेल्दी भी नहीं होगा। वैसे 320 पाउंड 330 पाउंड अगर ये रहते हैं गाइस तो प्रेप के दौरान ये कट करने के बाद 275 280 पाउंड्स पे भी अगर कंपीट करते हैं तो he is going to be really really massive, because he is not that tall. I think 5'9 5'10 इनकी हाइट है, उसके हिसाब से बहुत अच्छे लगेंगे ये 275 से 280 पाउंड्स कैरी करते हुए स्टेज पर। बाकी लास्ट ईयर की दो प्लेसिंग गाइस इनके लिए बहुत ही बुरी रही और साथ में उन्होंने इनको फोकस करने पर मजबूर कर दिया। देखो Blessing awodibu भी एक ऐसा एथलीट है जो काफ़ी लंबे टाइम से खुद को खुद ही ट्रेन कर रहे थे, कोई भी कोच हायर नहीं कर रहा था इन्होंने भी, और साथ में इसी वजह से गाइस इनकी लास्ट दो प्लेसिंग जो थी ना बहुत ही बेकार गई। बट उन्होंने इस चीज़ से बहुत ज़्यादा जल्दी सीख ली और साथ में एक कोच हायर कर लिए और उसके बाद चलेगा एक बहुत लंबे ऑफ सीजन पर। लास्ट ईयर से I think last to last year से कम्पीट नहीं कर रहे हैं और ये एक बहुत ही अच्छा डिसीजन था इनके लिए। And now he is coming back guys. I think मुझे लग रहा है बहुत ही जल्दी अपना ये ऑफ सीजन कंप्लीट करने वाले हैं और प्रेप स्टार्ट करने वाले हैं। मतलब और कितने ज़्यादा बिगर होंगे आप, राइट? ये अगर इनकी अपडेट रिसेंट है बिल्कुल जो इन्होंने पोस्ट करी है, मुझे लगता नहीं वैसे ये रिसेंट होगी, लेकिन अगर ये रिसेंट है तो he is looking very dense side पर और साथ में गाइस इनके लेग्स भी काफ़ी बैलेंस लग रहे हैं। बट वही है गाइस, एक्चुअल में हम देखना चाहते हैं कि जो मेजॉरिटी ऑफ वेट इन्होंने पुट ऑन करा है, जो 30 से 40 पाउंड्स इन्होंने अपने फ्रेम पर ऐड करा है, वो सबसे ज़्यादा इन्होंने अपने लेग्स पर ऐड करा हो, क्योंकि वहीं पर सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी। आई रियली जस्ट होप कि इस बार गाइस हम Blessing awodibu का ऐसा पैकेज देखें जो हमने इंडी प्रो में देखा था, बट बड़ी हुई मसल मास के साथ गाइस, बिकॉज इंडी प्रो का जो इनका पैकेज था ना, that was definitely the best. I think वो ऐसा पैकेज था जो किसी भी प्रो शो में जीत कर बहुत ही कंपेटिटिव लाइनअप पर भी बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन दे सकता है और वही चीज़ हम देखना चाहते हैं एडिड मसल मास के साथ। Anyways guys, I really hope video आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दो यार, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ कि अपडेट्स आपको कैसी लगी और किसकी अपडेट्स आप मुझे कवर करते हुए देखना चाहते हो। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना, नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.